अगर आप भी Share Market हो, चाहे फॉरेक्स मार्केट हो या क्रिप्टो मार्केट हो, उसके अंदर ट्रेडिंग करके अपना काफी अच्छा खासा नुकसान कर चुके हैं, फायदे की बात नहीं कर रहा, काफी अच्छा खासा नुकसान कर चुके हैं, तो ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूं जिससे कि हमारा नुकसान कवर हो सकता है या जो नुकसान हम करने वाले हैं उससे हम बच सकते हैं। क्या है वो चीजें, चलिए जानते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहला काम करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को उन सभी के साथ जरूर शेयर कर देना अगर आपको पसंद आए तो। जितने लोग ट्रेडिंग को बुरा भला बोलते हैं, ट्रेडिंग को सट्टा बाजार बोलते हैं, फिर कहते हैं कि ट्रेडिंग में फायदा नहीं होता, हमेशा नुकसान ही होता है। जो मार्शल आर्ट होता है, मार्शल आर्ट के अंदर ना डिफेंस के लिए आपको बहुत सारे मूव सिखाए जाते हैं कि आप कोई भी मूव कर लीजिए, लेकिन हर एक चीज को आपको डिफेंस के लिए सिखाया जाता है। लेकिन विनिंग जो मूव होते हैं ना, वो कुछ चुनिंदा होते हैं, है ना। वहां पे आपको क्या होता है, आपको एक, एक मान लो कोई पंच की आपको प्रैक्टिस करा दीजिएगा कि आप एक पंच के ऊपर मास्टरी कर लो या एक किक के ऊपर मास्टरी कर लो, है ना। तो मार्शल आर्ट के अंदर क्या होता है कि आपको विनिंग मूव बहुत कम आपको मिलते हैं, दो या तीन मूव मिलते हैं और उनके ऊपर आपको लाइफ टाइम प्रैक्टिस के लिए बोला जाता है कि आप इस पर प्रैक्टिस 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 करते जाओ। लेकिन इसके अलावा सैकड़ों मूव्स ऐसे सिखाए जाते हैं जिसमें कि आप अपने आप को डिफेंस करते हैं। सेम उसी तरीके से जब हम ट्रेडिंग करते हैं तो ट्रेडिंग के अंदर क्या होता है, ट्रेडिंग के अंदर आपने देखा होगा सैकड़ों कैंडल्स है, छह सौ से ज्यादा कैंडल स्टिक पैटर्न्स हैं। इसके अलावा आप देखोगे ट्रेंड है अलग अलग टाइप के, तीन टाइप के तो ट्रेंड ही आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा वहां पे आप देखेंगे चार्ट पैटर्न्स आपको बहुत टाइप के दिखाई देते हैं। यानी कि ये सारी की सारी जो चीजें हैं, जब हम पूरे ओवरऑल Technical Analysis को देखते हैं तो वो हमारे डिफेंस में काम करता है। किस डिफेंस में? वो हमारे डिफेंस में काम करता है कि जो नुकसान हमारा होने वाला है उससे हम बच सके। लेकिन प्रॉफिटेबल मूव अगर हम बात करें, अगर हमें प्रॉफिट बनाना है तो आपको सारा Technical Analysis अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, उसमें आपको सारे इंडिकेटर्स अप्लाई करने की नीड नहीं है। कुछ चुनिंदा चार या पांच पैटर्न्स को आप रट लीजिए, प्रॉफिटेबल मूव के रूप में याद कर लीजिए कि यही आपको बार बार प्रॉफिट देंगे। बाकी चाहे वो कैंडलस्टिक पैटर्न्स हैं, इंडिकेटर्स हैं, उन सबको आप डिफेंस में यूज करिए। यानी कि अगर आपका नुकसान हो रहा है तो उस नुकसान को बचाने में या एवरेज आउट करने में यूज करिए। कौन से है ये पांच पैटर्न? सबसे पहले M pattern, W pattern, head and shoulder pattern, inverted head and shoulder pattern, और उसके बाद आ जाता है pole and flag, inverted pole and flag pattern, है ना। अगर डब्ल्यू पैटर्न की बात करूं, जब भी आपको सपोर्ट पे दिखाई दे तो तो आप इसके ऊपर भरोसा कर लीजिए। अगर ये आपको किसी भी सपोर्ट से ऊपर दिखाई दे, मतलब मिड में दिखाई दे, तो इसके ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए, वेट कर लीजिए। अगर सपोर्ट पे बनेगा तो ले लेना, नहीं तो कोई बात नहीं। सेम उसी तरीके से जब आपको एम पैटर्न किसी भी रेजिस्टेंस पे दिखाई देता है तो रेजिस्टेंस का मतलब है कि वहां से आपको ब्रेकआउट मिला, उसके बाद आप उस पर भरोसा कर सकते हैं। रेजिस्टेंस पे अगर आपको हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिखाई देता है then okay है, तो वहां पे आप उस पर भरोसा कर सकते हैं। और इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर अगर आपको कहीं भी सपोर्ट पे दिखाई दे तो भी उस पर भरोसा करा जा सकता है। लेकिन ये पांचों पैटर्न में से जो चार मैंने अभी बताई ये तो ठीक है सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे। इसके अलावा बीच में कहीं पे भी मिड में या सपोर्ट रेजिस्टेंस पे के आसपास भी अगर आपको पोल एंड फ्लैग पैटर्न दिखाई दे, इसका मतलब ये कंटिन्यूअस पैटर्न है। डब्ल्यू कौन सा पैटर्न है? डब्ल्यू पैटर्न आपको बेसिकली ट्रेड लेने में मदद करता है, यानी कि यहां से डब्ल्यू पैटर्न अगर आपको सपोर्ट पे दिखाई दे रहा है आप बाय की ट्रेड ले सकते हैं। अगर एम पैटर्न आपको रेजिस्टेंस पे दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब आप वहां से कौन सी ट्रेड ले सकते हैं, शॉर्ट सेल की ट्रेड ले सकते हैं। वहीं पे हेड एंड शोल्डर अगर आपको रेजिस्टेंस पे दिखाई दे रहा है तो आप शॉर्ट सेल की ट्रेड ले सकते हैं। और मास्टरी कैसे करनी है, आप पीछे जाइए ना चार्ट में, आप दस दिन, बीस दिन, पचास दिन, एक साल, दो साल पुराने चार्ट्स को आप देखिए और हर जगह इन पांचों पैटर्न को खोजने का प्रयास करिए। इन पांच पैटर्न को देखिए कि इन्होंने कहां कहां पे ट्रैप बिछाया, किस तरीके से उस ट्रैप को तोड़ा है, कितना मैक्सिमम स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस हैं। तो इनके ऊपर आप मास्टरी करिए, इन्हीं के ऊपर बैक टेस्टिंग करिए। अगर ये पांच पैटर्न आपको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस में आ गए तो ये आपको प्रॉफिट देंगे। और बाकी के जो स्ट्रेटेजीज है, जो Technical Analysis के जो हम कोर्स में सीखते हैं, Youtube पे सीखते हैं, कैंडल्स के बारे में सीखते हैं, वो सारी की सारी चीजें काम आएंगी डिफेंस में। जब कभी ये पैटर्न्स आपको मान लीजिए ये ट्रैप में फंसा रहे होंगे तो वो डिफेंस में काम आ जाएंगी चीजें। Technical Analysis जरूरी है, पूरा Technical Analysis सीखना चाहिए, लेकिन जीत के लिए कुछ मूव ही काफी हैं, बाकी सारी चीजें आपके डिफेंस में काम करेंगे। आई होप आपका कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट जरूर क्लियर हुआ होगा। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपका कौन सा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ और आप कहां मिस्टेक कर रहे थे, और ये जो स्ट्रेटेजी मैंने आपको बताई क्या ये आपके काम आने वाली है, अगर आने वाली तो कितना काम आने वाली है ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। और अगर आपका कोई साथी नुकसान कर चुका है, बहुत नुकसान कर चुका है, काफी अच्छा खासा नुकसान कर चुका है मार्केट में, तो उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.